Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में हम plazo pant की cutting और stitching करना सीखेंगे और वो भी बिना किसी स्केल की हेल्प से हम इसकी cutting करेंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है, मेरे को बहुत रिक्वेस्ट आती है कि मैं बिना किसी स्केल के leg Shaper के plazo pant की cutting करना सिखाऊं, तो इसलिए मैंने ये वाला वीडियो बनाया है। और हाँ, मैं अगर चाहती तो इस वीडियो को दो पार्ट में कर सकती थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो हो रहा था, बट फिर आप लोग लिंक मांगते हैं तो फिर वो पॉसिबल नहीं होता कि मैं सब लोगों को लिंक दे पाऊँ, तो फिर इसलिए मैंने इसको कट नहीं किया है। और अगर आप ये वाला वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको कोई नीड नहीं होगी दूसरा वीडियो किसी और वीडियो को देखने का, और आप लोगों को एक बार में ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैंने एक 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 चीज़ इस वाले वीडियो में एक्सप्लेन की है बहुत ही अच्छे से। तो चलिए फिर हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर वीडियो हेल्पफुल हो और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए फिर, तो इस प्लाजो को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीटर का फैब्रिक लिया है और ये कॉटन का फैब्रिक है जिसको हम सबसे पहले ऐसे खोल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको ऐसे खोलकर डबल फोल्ड में बिछाना है। देखिए, मैंने इसको ऐसे डबल फोल्ड में बिछा दिया है, आप लोग देख सकते हैं। और जो खुला वाला साइड है वो हमारी साइड रहेगा और जो बंद वाला साइड है वो हमें उस साइड रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए, इस तरह से हमने इसको बिछा लिया है। अब जो इसके किनारी दिख रही है ना, यहाँ पर हम हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे। ये देखिए, ये हमारे मार्जिन का निशान होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पर ये हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाना है। इस तरह से हम इस पर ऐसे निशान लगा लेंगे और अब इन निशानों को हम ऐसे आपस में मिला देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें ये आपस में ऐसे मिला देना है और जो हमारा पूरा कपड़ा है उस पर हम इस तरह से ही ऐसे निशान लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने इस पर निशान लगा लिया है। और अब हम बेल्ट का निशान लगाएंगे। जो हमारी बेल्ट है हम सबसे पहले उसका निशान लगाएंगे। तो जो बेल्ट की चौड़ाई है वो हमने दो इंच ली है। ये देखिए, दो इंच पर मैं ऐसे निशान लगा दूंगी यहाँ पर, इस साइड भी और इस साइड भी। मैं इस तरह निशान इसलिए लगाती हूँ क्योंकि इस तरह से हम निशान लगाते हैं ना तो कभी भी हमारा निशान टेढ़ा नहीं होता और बिल्कुल स्ट्रेट आता है, इसलिए मैं दोनों साइड से निशान लगा के एंड then उनको मिलाती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारी बेल्ट का निशान लग चुका है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमारी प्लाजो की लेंथ है हम उसका निशान लगाएंगे, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर ऐसे इसकी लेंथ का निशान लगाना है। तो जो हमारी प्लाजो की लेंथ है वो हमने ली है थर्टी सिक्स इंच, छत्तीस इंच हमने निशान, सॉरी लेंथ का निशान लगाया है। ये देखिए, इस तरह से हम छत्तीस इंच पर ऐसे बेल्ट का निशान लगा लेंगे, इस साइड से भी और इस साइड से भी। अगर आप ये ट्रिक अपनाएंगे ना दोनों साइड से निशान लगाने वाली, तो कभी भी आपका निशान टेढ़ा नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप जब भी, भी निशान लगाएं तो आप इसी तरह से निशान लगाएं। तो देखिए, ये हमने इन दोनों निशानों को ऐसे मिला दिया है और ये हमारा जो है प्लाजो की लेंथ का निशान लग गया है। अब हम क्या करेंगे, जो नीचे का हमारा बॉटम होता है, जो उसको हम फोल्ड करते हैं, हम उसका निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने फोल्डिंग के लिए अगेन दो इंच पर ऐसे निशान लगाया है, इस साइड भी और इस साइड भी। और अब इन दोनों निशानों को हम आपस में फिर मिला देंगे। तो ये जो हमारा निशान है ये हमारा बॉटम जो है फोल्ड करेंगे उसके लिए है। तो देखिए, इस तरह से हमें मिला देना है।
और ये हमारा बॉटम फोल्डिंग का निशान लग चुका है और ये हमारी बेल्ट है, ठीक है, और ये हमारी लेंथ का निशान लग गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी कमर है हम उसका निशान लगाएंगे। तो जो कमर का निशान होता है हम हमेशा हिप के अकॉर्डिंग लगाते हैं। तो हिप है हमारी चालीस इंच, तो उसका हम वन फोर्थ करेंगे तो आएगा टेन, और उसमें हम टू इंच प्लस करेंगे लूजिंग के लिए। तो देखिए पहले मैं यहाँ पर टेन पर निशान लगाऊंगी और उसमें यहाँ पर मैंने दो इंच प्लस कर दिया है, तो ये हमारा बारह इंच हो गया है। और अब देखिए बारह ही इंच पर हम ऐसे लंबाई का निशान भी लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से। अब हमें क्या करना है, इस साइड से भी हम बारह इंच पर ही ऐसे निशान लगाएंगे। बारह इंच का हमें एक बॉक्स बना लेना है, बारह इंच लंबा और चौड़ा एक स्क्वायर शेप का हमें बॉक्स बना लेना है, ये देखिए इस तरह से। और अब इन निशानों को हम आपस में मिला देंगे, ये देखिए इस तरह से हमें इसको ऐसे मिला देना है। और अब ये हमारा बॉक्स बन चुका है, ये हमारी कमर का निशान लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा क्रोच एरिया क्रोच एरिया होता है हम उसका निशान लगाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर दो इंच का क्रोच एरिया ले रही हूँ, ये देखिए इस तरह से हमने दो इंच पर ऐसे निशान लगाना है और बीच में ऐसे टेढ़ा इंची टेप रख के एक इंच पर ऐसे निशान लगाना है एंड then ऐसे। और अब इसको हमें ऐसे शेप दे देनी है, ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारा क्रोच एरिया का निशान लग चुका है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये वाला है क्रोच एरिया को छोड़ देना है हमें। क्रोच एरिया का जो हमने दो इंच लिया था उसको हम छोड़ देंगे, बाकी को हम नापेंगे। तो ये हमारा बारह इंच आ रहा है, तो हम इसका मिड पॉइंट लेंगे। ये देखिए छः इंच आया है, ये हमने इसको नाप लिया है। और अब यहाँ से भी बॉटम से भी हम नीचे की साइड छः इंच पर ही ऐसे निशान लगा लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब क्या करेंगे, इन दोनों निशानों को हम आपस में मिला देंगे। तो देखिए इंची टेप की हेल्प से ही मैं ऐसे इसको रखते हुए और अब इन दोनों निशानों को हम आपस में ऐसे मिला देंगे। ये वाला निशान बहुत ज़रूरी होता है, इससे जो है आपकी पैंट जो है वो स्ट्रेट आती है बिल्कुल, ठीक है। तो आपको ये वाला निशान अच्छे से लगा लेना है। ये देखिए हमने इस वाले निशान को लगा लिया है। अब हम इसे बिना स्केल के काट रहे हैं, तो इसलिए सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, इसके बॉटम का निशान लगा देती हूँ, ठीक है। तो जो हमारा बॉटम है पैंट का, जो हमारा मोहरी है वो है छः इंच। तो देखिए तीन इंच इधर से और तीन इंच इधर से, छः इंच पर मैंने निशान लगा दिया है। ये देखिए ये जो हमने लाइन स्ट्रेट खींची थी उसके बीच मतलब उसको बीच में रख के हमें बॉटम का निशान ऐसे लगाना है। अब ऊपर से यहाँ से हम नी लेंथ लगाएंगे घुटने तक की। तो जो हमारी नी लेंथ है वो है बीस इंच की। तो देखिए मैंने यहाँ पर बीस इंच पर ऐसे निशान लगा दिया है। और अब जो हमारी नी लेंथ है, ये देखिए ये वाली हमारी नी लेंथ है। अब ये वाला हम हिस्सा नापेंगे नी लेंथ से बॉटम तक का। तो जो ये हमारा नी लेंथ से बॉटम तक का हिस्सा है ये है हमारा सोलह इंच। देख सकते हैं आप लोग सोलह इंच आया है। तो हम इसका मिड पॉइंट करेंगे तो आठ आएगा। तो मैंने देखिए आठ पर ऐसे निशान लगा दिया है। ये नी लेंथ एंड then हमें इसको क्या करना है, इसका हाफ करना है। तो देखिए यहाँ पर हम इसका हाफ आठ आया तो मैंने आठ पर निशान लगा दिया है।
अब जो हमारा बॉटम है वो है छः इंच का और इससे ऊपर वाला हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और इससे ऊपर वाला हम ढाई इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, ठीक है? और जो क्रोच एरिया वाला साइड रहेगा, ये वाला, वो हम थोड़ा ज़्यादा रखेंगे क्योंकि ये गोलाई वाला साइड होता है और ये साइड हम थोड़ा कम रखेंगे, ठीक है? तो देखिए ये हमारा छः इंच है और ये हम साढ़े सात रखेंगे, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा और उससे अब देखिए पहले मैं ये वाला निशान लगा देती हूँ, ठीक है? वो हमारा छः इंच है और ये वाला निशान हम नीचे वाले से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, यानी कि साढ़े सात। और जो इस साइड है, मैं वो चार पर निशान लगा रही हूँ, ये देखिए इस तरह से चार पर निशान लगा रही हूँ क्रोच एरिया वाले साइड और इस साइड में साढ़े तीन पर निशान लगाऊँगी, ये देखिए। ये देखिए इस तरह से मैं पूरा टोटल यहाँ पर साढ़े सात पर निशान लगा दूँगी, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए, ये हमने लगाया चार और ये हमने साढ़े तीन तो ये हमारा पूरा साढ़े सात इंच का लग गया है और ऊपर वाले से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा है। और अब जो इस वाले निशान से हम जो ऊपर वाला लगाएँगे वो हमारा ढाई इंच एक्स्ट्रा होगा, ठीक है? वो साढ़े सात है, इसे हम साढ़े नौ रखेंगे। तो देखिए जो हमारा क्रोच एरिया क्रोच एरिया वाला साइड है, उसको हम रखेंगे पाँच इंच। तो देखिए मैंने यहाँ पर पाँच पर निशान लगा दिया है और अब उस साइड में साढ़े चार तक निशान लगाऊँगी, यानी कि पूरा साढ़े नौ पर इसको निशान लगा देंगे। तो देखिए ये दोनों मिलकर हमारे ये साढ़े नौ पर ऐसे निशान लग गया है, ये वाला पाँच और ये वाला देख सकते हैं आप लोग साढ़े चार, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब हम इन निशानों को आपस में मिला देंगे, या फिर मैं आपको एक बार और बता देती हूँ। ये नी लेंथ है बीस इंच, फिर हमने इसका आधा किया यहाँ से, ये हमारा आठ आया था, हमने यहाँ पर निशान लगाया। ये है हमारा छः इंच और इससे ऊपर वाला हमने डेढ़ inch extra seven point five inch यानी कि साढ़े सात इंच और इससे ऊपर वाला हमारा साढ़े नौ इंच, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन निशानों को हम ऐसे मिला देंगे आपस में, इस साइड से भी हम ऐसे मिला देंगे। तो चलिए हम इन निशानों को ऐसे आपस में मिला देंगे। पहले आप डॉट डॉट करके इसको अच्छे से मिला दें ताकि जो है आपकी शेप ख़राब ना हो, और फिर आपको आप एक डार्क मतलब इस निशान को डार्क कर दें। तो देखिए मैं इन निशानों को ऐसे आपस में बिल्कुल अच्छे से इनको मिला दूंगी और अब इस साइड से भी हम इनको ऐसे ही पहले डॉट डॉट करके एंड then इसको अच्छे से मिला देंगे। आप जब भी भी किसी प्लाजो की cutting करें, किसी भी साइज़ के प्लाजो की, तो आपने नीचे वाला जो रखना है बॉटम, उससे डेढ़ इंच उससे ऊपर वाला निशान रखना है और उससे ढाई इंच एक्स्ट्रा आपको उससे ऊपर वाला निशान रखना है, ठीक है। और अब हम इसकी cutting कर देंगे। तो ये हमारी फ्रंट साइड का निशान लगा है। तो जो हमारा फ्रंट साइड होता है वो हमारा आ, मतलब जो हम निशान लगाते हैं एज इट इज़ हम उतना ही काटते हैं, ठीक है, कोई हम इसमें मार्जिन नहीं लेते। तो ये देखिए हमने ये हमारा फ्रंट साइड इसका कट हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग। मैं इस पर एफ लिख देती हूँ ताकि मेरे को याद रहे, ठीक है ना। तो ये हमारा फ्रंट साइड है, ऐसे सिलने में बहुत आसानी होती है। अब देखिए बैक साइड के लिए हमने क्या करा है, करा है अगेन अपने कपड़े को डबल फोल्ड में ऐसे बिछा लिया है और जो मैंने मार्जिन का हाफ इंच का निशान लगाया था वो मैंने इस पर भी लगा दिया है, देख सकते हैं आप लोग। अब जो हमारा फ्रंट साइड है उसको हम ऊपर से थोड़ा सा कपड़ा छोड़कर, देखिए ऊपर से मैंने थोड़ा कपड़ा छोड़ दिया है और अब फ्रंट साइड जो हमारा फ्रंट था उसको मैं बैक पर ऐसे बिछा लूँगी। ये देखिए, मैंने इसको बिछा लिया है अच्छे से। और अब यहाँ से यहाँ से और यहाँ से जो क्रोच एरिया वाला साइड है उस साइड हम दो इंच इसको एक्स्ट्रा रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए मैंने ऐसे दो इंच पर ऐसे निशान लगाया है। जो हमारी बैक होती है वो दो इंच एक्स्ट्रा होती है हमेशा। अब हम यहाँ से भी दो इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब यहाँ से भी हम बॉटम से भी दो इंच पर ऐसे एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। जो हमारा बैक साइड होता है वो हमारा दो इंच एक्स्ट्रा होता है, ठीक है। ये देखिए हमारे दो दो इंच पर ऐसे निशान लग गए हैं। अब हम इसका क्रोच एरिया बनाएंगे सबसे पहले। तो हमें क्या करना है, ये जो हमने दो इंच का निशान लगाया है उससे जो हमारा पहले वाला क्रोच एरिया था वहाँ तक हम इसको ऐसे निशान लगा लेंगे एक स्ट्रेट लाइन का। ये देखिए ऐसे हमें निशान लगाना है। और अब यहाँ पर हमें बीच में ऐसे इंची टेप रखना है, एक इंच पर ऐसे निशान एंड देन ऐसे, और फिर इसको ऐसे गुलाई दे देनी है। जैसे हमने पहले वाले का बनाया था वैसे ही हम इसका भी बनाएंगे। तो ये देखिए दोनों के हमारे क्रोच एरिया बन गए हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा इंची टेप है उससे हम ऐसे दो दो इंच पर थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे निशान लगा देंगे ताकि जो हमारी शेप है वो बहुत अच्छी आए और दो इंच की ही आए। अगर हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है तो हमारी दो इंच की ही आए। तो ये देखिए अब इन निशानों को मैं ऐसे आपस में मिला दूंगी। और अब ये हमारे बैक साइड के भी निशान लग गए हैं। अब हम क्या करेंगे, बैक साइड में आपको ध्यान रखना है, जो यहाँ जो कमर होती है ना हमारी, ये हमें डेढ़, मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा रखूँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच पर निशान लगाया है। ये हम एक्स्ट्रा इसलिए रखते हैं ताकि जब हम बैठे तो हमारा जो प्लाजो है वो नीचे से खिसके ना। तो ये देखिए पहले वाले के यहाँ पर हमने निशान लगाया जो हमारा फ्रंट साइड था, और अब जो डेढ़ इंच मैंने यहाँ पर निशान लगाया उसको ऐसे तिरछा रखते हुए इस निशान को हम ऐसे आपस में मिला देंगे। ये निशान लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर आप इसे एक्स्ट्रा नहीं रखेंगे तो आप बैठेंगे तो आपका जो प्लाजो है वो नीचे से खसकेगा, ठीक है। तो इसलिए आपको ये वाला निशान ज़रूर लगाना है और आपका प्लाजो खिंचेगा भी नहीं अगर आप ऐसे निशान लगाएंगे तो। और अब हम इसकी cutting कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसकी cutting कर देंगे। ये देखिए जो हमने एक्स्ट्रा दो दो इंच पर निशान लगाए हैं उस पर रखकर हम इसको ऐसे कट कर देंगे, देख सकते हैं आप लोग। और जो हमारा ये वाला साइड होता है उसको हम फ्रंट के बराबर ही काटते हैं। सिर्फ क्रोच एरिया वाला जो साइड होता है वहाँ पर हम दो दो इंच एक्स्ट्रा रखते हैं, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और बाकी हम इसको एज इट इज़ ऐसे ही कट कर देंगे, जो हमने निशान लगाया है वैसे ही। तो देखिए जो हमारा प्लाजो है वो कट हो चुका है। ये देखिए मैंने इसको भी कट कर दिया है। अब मैं क्या करूँगी, जो हमारा बैक साइड है उस पर मैं बी लिख दूंगी ताकि हमें कोई कन्फ्यूज़न ना हो। वो हमारा बैक साइड और ये हमारा फ्रंट साइड। अब हमें इसे सिलना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें फ्रंट को ऐसे अलग करना है और देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे अलग कर लेंगे।
ये देखिए, और इन दोनों के जो क्रोच एरिए हैं वो हम मिलाएँगे। ये देखिए, सिलते वक्त हमें ऐसे रखना है इसको, और ये क्रोच एरिया हमें ऐसे मिलाने हैं और ये हमें सिलाई लगानी है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसकी सिलाई करते हैं। तो देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है, मैं मशीन पर भी आपको एक बार दिखा देती हूँ कि कैसे सिल रही हूँ। और मैंने इसका ये फ्रंट साइड अलग किया और अब हम इनके क्रोच एरिया इस तरह से ऐसे मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसके क्रोच एरिया मिलाने हैं और इसको ऐसे पकड़ते हुए हम यहाँ पर ऐसे सिलाई लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से। मैं इसलिए मैंने इस वीडियो को बीच-बीच में कट नहीं किया है ताकि आपको बहुत अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ और आपको किसी और वीडियो को देखने की नीड ही ना हो, क्योंकि मैंने कई वीडियो डाल रखे हैं बट फिर भी मुझे रिक्वेस्ट आती ही रहती है कि पैंट प्लाजो का cutting बताएं, कभी कुछ कभी कुछ, तो इसलिए मैंने इसमें पूरा ओवरऑल हर एक चीज़ मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की है। तो देखिए इस तरह से हमें इसको ऐसे क्रोच एरिए को सिंपली सिल देना है। सिलाई छोटी और अच्छी लगनी चाहिए। ये देखिए ये हमारा क्रोच एरिया सिल चुका है। अब बैक का भी क्रोच एरिया हम इसी तरह से सिलेंगे, ठीक है। पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये कुछ इस तरह से दिखेगा आपको। ये देखिए हमने फ्रंट का सिल लिया है, देख सकते हैं आप लोग। और अब हम बैक साइड का भी इसी तरह से सिल लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए बैक साइड के मैंने क्रोच एरिया मिलाए हैं और इसको भी मैं आप लोगों को सिलते हुए दिखा देती हूँ। ये देखिए ये हमारा बैक साइड का भी सिल गया है। इस पर बी लिखा है ताकि मुझे कोई कन्फ्यूज़न ना हो और आप लोगों को भी कोई कन्फ्यूज़न ना हो। ये हमारा बैक साइड है जो हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा था ऊपर से। तो देखिए ये भी हमारा सिल गया है। अब हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसको सीधा रख दिया है ऐसे, देख सकते हैं आप लोग। और अब जो हमारा फ्रंट साइड था वो हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। ये देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है, इसको हम उल्टा रखेंगे। ये देखिए सीधे सीधे साइड हमने मिला दी और ये हमने इसको ऐसे उल्टा रखना है और इसका एक किनारा पकड़ेंगे हम और एक किनारा हम इसका पकड़ेंगे, बैक वाले का और एक हम फ्रंट वाले का, ठीक है। और अब इन दोनों को ऐसे मिलाते हुए हमें यहाँ पर साइड की सिलाई लगानी है। सिलाई आप छोटी और फिनिशिंग के साथ लगाएं, उतनी छोटी भी नहीं कि आपका कपड़ा सिकुड़े और उतनी बड़ी भी नहीं कि वो बिल्कुल बड़ी सिलाई हो जो आसानी से टूट जाए, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से हमें इस पर सिलाई लगा देनी है, देख सकते हैं आप लोग। तो जो हमारी पूरी पैंट, जो हमारी प्लाजो है, पूरा पूरा जो हमारा प्लाजो है एंड तक हम उसको ऐसे ही सिल देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अब इसी तरह से हम पूरी जो इसकी साइड है वो सिल देंगे, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए ये हमारी पूरी एक साइड सिल चुकी है और अब मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारी पूरी एक साइड सिल गई है। अब हम क्या करेंगे, जो इसका दूसरा वाला साइड है, ये देखिए मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ एक बार।
अब ये वाला साइड, ठीक है? अब इस वाले पांचे की साइड आएँगे हम, इसको ऐसे मिलाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको मिलाना है और इस पर भी हमें ऐसे ही सिलाई कर देनी है। इन दोनों को ऐसे पकड़ते हुए इस पर भी हम ऐसे सिलाई कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से दोनों को मिलाना है और सिलाई कर देनी है। अगेन गाइस, ये वीडियो लॉन्ग ज़रूर है बट इस मतलब अगर आपने इसे देख लिया ना तो आपको फिर ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और यही reason है कि मैंने इसको बीच बीच से कट नहीं किया है ज़्यादातर। तो आप इसे पूरा देखिएगा और अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा और लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो देखिए इस तरह से ही हम इसको ऐसे सिल देंगे। और क्योंकि ना सिलाई की वीडियो बनाने में ना सच में बहुत मेहनत लगती है। ये देखिए हमारा दूसरा वाला भी जो साइड है वो सिल गया है। ये देखिए मैं आपको सीधा करके इसको दिखाती हूँ, ये कुछ ऐसे दिखेगा। देखिए दोनों साइड हमारी सिल गई हैं। और ये देखिए मैं आपको यहाँ से भी दिखा देती हूँ, दोनों साइड्स हमारी सिल चुकी हैं बिल्कुल अच्छे से। ये हमारे नीचे के पाइचे हैं। अब हम क्या करेंगे, जो इसका बॉटम है उसको फोल्ड करेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो ये हमारा बॉटम है, अब हम इसको फोल्ड करेंगे सबसे पहले। तो ये देखिए ये हमारा बॉटम है। तो जो हमने बॉटम के लिए दो इंच पर निशान लगाया था, तो देखिए हम इस साइड भी ऐसे दो इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे और इन निशानों को उस वाले निशान से ऐसे आपस में मिला देंगे। तो ये देखिए पूरे बॉटम पे हमारे निशान लग चुका है। और अब इसको हमने ऐसे ऐसे फोल्ड करना है, इसको पहले सिंगल फोल्ड करना है एंड then यहाँ से हमको इसे ऐसे पकड़ के ऐसे इस तरह से ऐसे मतलब कम कपड़ा लेके ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है। और इसकी सिलाई आप बड़ी रखेंगे क्योंकि ये आपको बाद में हैंड स्टिच करना पड़ेगा, इसको तुरपाई करनी पड़ेगी। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे सिल देंगे। और मैंने सिलाई यहाँ पर बड़ी कर रखी है क्योंकि फिर बाद में मैं इस पर तुरपाई करूँगी तो फिर मैं ये वाली सिलाई उससे खोल दूँगी। तो ये देखिए हमारा ये जो बॉटम है वो फोल्ड हो चुका है। अब जो दूसरे साइड का बॉटम है ना, ये देखिए इस साइड का बॉटम हमारा सिल गया है और अब ये हमारा दूसरे साइड का बॉटम है, तो ये भी मैं ऐसे ही सिल दूंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर दूसरे साइड का बॉटम भी वैसे ही सिल दिया है सेम। और ये हमारे दोनों जो नीचे के बॉटम है वो हैं, ये देखिए देख सकते हैं आप लोग। और अब ये आते हैं हम क्रोच एरिया वाले साइड। तो देखिए जो ये क्रोच एरिया वाला साइड है उससे हम ये बीच की सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो हम सबसे पहले क्रोच एरिया से ही शुरू करेंगे। मैं नीचे से, हम चाहें तो नीचे से भी जो बॉटम है उसको पकड़ के सिल सकते हैं। फिर ऐसे क्या होता है, जो हमारा क्रोच एरिया होता है ना, कभी-कभी वो आगे पीछे हो जाता है तो फिर वो बहुत बेकार लगता है। तो ये देखिए हमने क्रोच एरिया ऐसे मिलाए हैं और अब मैं यहाँ से सिलना शुरू करूँगी। इसलिए मैं हमेशा क्रोच एरिया से ही सिलना शुरू करती हूँ ताकि कभी भी हमारा आगे पीछे ना हो ये, क्योंकि फिर वो देखने में भी बुरा लगता है और फिनिशिंग भी नहीं आती और फिटिंग भी अच्छी नहीं आती, इसलिए। तो देखिए पूरी जो है बीच की सिलाई हम ऐसे लगा देंगे।
ये देखिए इस तरह से। तो अब ये हमारा जो बॉटम तक है, जो बीच वाला जो क्रोच एरिया वाला साइड था, तो आप लोग देखते हैं, देख सकते हैं कि ये हमारा सिल चुका है। ये देखिए ये हमारा सिल गया है। अब दूसरा वाला साइड भी हम इसी तरह से सिल देंगे। ये देखिए ये वाला साइड भी हम इस तरह से ही इसको भी ऐसे सिल देंगे। और हाँ, ये वाली सिलाई आपको डबल लगानी है, ठीक है। पहले सिंगल सिलाई लगानी है एंड देन आपको डबल सिलाई लगानी है, ठीक है। और तो देखिए इस साइड भी हम ऐसे सिल देंगे। और आप अगर चाहें ना तो आप इसमें जो मियानी होती है वो भी लगा सकते हैं। उससे क्या होता है, जब आप उठते बैठते हैं तो जो आपका प्लाजो है वो फटता नहीं है बीच से, क्रोच एरिया वाला, क्रोच एरिया वाले साइड से। अगर आप लोग को वो भी देखना है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, मैं आप लोगों को मियानी लगाना भी बता दूँगी। तो देखिए इस तरह से हमें इसको ऐसे, देखिए मैंने दूसरा साइड भी सिल दिया है। ये देखिए इस तरह से जो है हमारा प्लाजो जो है वो अब ऑलमोस्ट सिल ही चुका है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। अब ये हमारा सिल गया है क्रोच एरिया वाला साइड भी। अब हमें सिर्फ इसमें बेल्ट लगानी है, तो अब हम इसकी बेल्ट लगाना शुरू करेंगे, ठीक है। तो ये अब इसकी बेल्ट है। तो हम क्या करेंगे सबसे पहले, ये देखिए ये बैक साइड है हमारा जो हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा था, और ये हमारा फ्रंट साइड है। तो जो हमने बेल्ट के लिए छोड़ा था वो हमने दो इंच कपड़ा छोड़ा था, तो अब इस साइड भी हम दो इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें दो दो इंच पर ऐसे निशान लगा लेने हैं और अब इन निशानों को हम ऐसे आपस में मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसको ऐसे पलटेंगे और बैक साइड पर भी हम इसके ऐसे ही दो दो इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे। ये देखिए जो हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा छोड़ा था, ये नहीं कि हमें उसको छोड़ के निशान लगाना है, हमें उसको लेकर ही इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। ये देखिए इस तरह से। और अब इन निशानों को भी हम ऐसे ही आपस में मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इन निशानों को भी आपस में मिला देना है। और अब हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे। तो ये मैंने एक इंच वाली इलास्टिक ली है, आप इसे चौड़ी भी लगा सकते हैं, इसे पतली भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए इस इलास्टिक को ऐसे पकड़कर हम यहाँ पर सिलेंगे। और जो इलास्टिक आप लगाते हैं, जितनी भी आपकी कमर होती है उसका वन थर्ड लगाते हैं, ठीक है। तो जो मेरी चालीस थी तो मैं यहाँ पर तीस लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से हमें इस पर इसको अच्छे से सिल लेना है। तो जो हमारी इलास्टिक है वो सिल चुकी है। अब हम इसको अटैच करेंगे। तो ये हमारी बेल्ट है, इसको हमने पहले सिंगल कर लिया है और अब हम इसको ऐसे रखेंगे, इसके जो हमने निशान लगाया है उससे नीचे हमें इसको ऐसे रखना है, ठीक है। और फिर ऊपर से हमें इस कपड़े को ऐसे पलट देना है इस तरह से, और हल्का सा लूजिंग देनी है हमें। और यहाँ बिल्कुल किनारे पर हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो ये देखिए इस तरह से ही हम इस पर ऐसे इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर हम सिलाई देंगे। और हाँ, जब आप ये वाली सिलाई लगाएंगे तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपकी इलास्टिक है उस पर आपकी सिलाई ना लगे। तो ये देखिए, इसको पहले हम ऐसे मोड़ेंगे और हल्की सी लूजिंग देंगे इसमें और फिर यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। और इलास्टिक पर सिलाई नहीं आनी चाहिए। अगर इलास्टिक पर सिलाई आएगी तो हमारा कपड़ा जो है वो खिंचेगा नहीं। तो देखिए, ये मैं जो खींच रही हूँ इस तरह से इलास्टिक इधर लाने के लिए, अगर हम इस पर सिलाई लगा देंगे तो ये इलास्टिक खिंचेगी नहीं और ये एक ही जगह स्टिक हो जाएगी, तो फिर हमारी जो बेल्ट है वो लगेगी ही नहीं। तो इसलिए हमें हल्की सी लूजिंग देनी है और उस पर सिलाई लगानी है। और ये देखिए, तभी हम इसको ऐसे खींच सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम इसको खींच खींच के इधर कर लेंगे, ठीक है। तो अब हम इसको अगेन जो हमारा निशान है वहाँ उसके नीचे हमें इसको ऐसे रखना है और जो ऊपर वाला कपड़ा है उसको ऐसे इसके अंदर फोल्ड कर देना है और हल्की सी लूजिंग देनी है और फिर उसी लूजिंग पर हमें सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरह से। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारी पूरी बेल्ट है उसको हम इसी तरह से सिल लेंगे। ये देखिए, उसी निशान पर ऐसे रखते हुए और कपड़े को फोल्ड करना है और फिर लूजिंग देनी है और उस पर सिलाई लगानी है। तो हम पूरी जो हमारी बेल्ट है उसको हम इसी तरह से सिल लेते हैं, ठीक है। अब ये देखिए लास्ट हो चुका है ये हमारा, हमने पूरा राउंड इसी तरह से पूरा राउंड मतलब सिल लिया है। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इस कपड़े को खींच के ऐसे पीछे कर देंगे क्योंकि जो हमारी इलास्टिक है वो हमें चाहिए यहाँ पर, और इसको ऐसे निकाल लेंगे। यही reason है कि हम हल्का सा लूज दे के कपड़े पर सिलाई लगाते हैं, इलास्टिक पर नहीं लगाते हैं। ये देखिए अब हमारी इलास्टिक यहाँ पर पूरी पड़ गई है। अब हम अगेन इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और किनारे पर ऐसे सिलाई लगा देंगे। बहुत सिंपल है इसे लगाना, जब आप लगाने बैठेंगे ना तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा एक बार में ही। तो ये देखिए हमने धागा कट कर दिया है और इसको अब हम ऐसे खींचेंगे। ये देखिए इसको हम ऐसे खींचेंगे तो जो हमारी गैदर्स आ रही है ना वो एकदम इक्वल हो जाएंगी। तो ये देखिए हमने इसको खींच लिया है, हमारी गैदर्स इक्वल आ गई हैं। अब हम इसको बीच में ऐसे रखेंगे सिलाई और इसको ऐसे हम खींचेंगे। ये देखिए इसको हमें इस तरह से खींचना है और खींचते हुए सिलाई लगानी है, ठीक है। बीच में हमें एक सिलाई देनी है और खींचते हुए, और जब आप ये वाली सिलाई लगाएं तो थोड़ी बड़ी कर लें। तो देखिए इस तरह से हमें इसको खींचना है और सिलाई लगानी है और फिर रोकते हुए इसको हम दोबारा हम उसको पीछे से एक हाथ से पकड़ेंगे और एक हाथ से हम इसको ऐसे खींचेंगे और बीच में बिल्कुल सिलाई लगाते जाएंगे। ऐसे लगाने से क्या होगा, जो आपकी जो गैदर्स पड़ी हैं वो बिल्कुल एक ही जगह ठहर जाएंगी और इससे फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो ये देखिए इसी तरह से मैं पूरे प्लाजो पर जो है, जो हमारी पूरी प्लाजो की बेल्ट है उस पर ऐसे सिलाई लगा लूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि जो हमारी बेल्ट है वो कितनी फिनिशिंग के साथ लगी है। जो एक्स्ट्रा थ्रेड है उसको आप कट कर दें और अब आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं। ये देखिए हमारी जो बेल्ट है वो भी लगकर तैयार हो चुकी है और ये है हमारा फाइनल। तो I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल होगा और आप लोगों को समझ आया होगा, और समझ आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं।